Hello learners, welcome to our channel EDUWIZ PAWAN. I hope आप लोग सभी कोई अच्छे होंगे। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं एक और लॉन्ग क्वेश्चन एंड आंसर जो कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। And the question is, what two obligations is the author talking about, what does he feel of them. ये क्वेश्चन लिया गया है class 10th की बुक First Flight का chapter number 2, Nelson Mandela long walk to freedom. Nelson Mandela long walk to freedom बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और एग्जामिनेशन में इससे क्वेश्चन पूछता है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, व्हाट टू obligations. यहाँ पर obligations कहने का अर्थ है कर्तव्य। Obligations here means कर्तव्य। Is the author talking about. लेखक ने इस चैप्टर में दो obligations की यानी दो तरह के कर्तव्यों के बारे में बतलाया है, चर्चा की है, वर्णन किया है, महसूस किया है। तो वो कौन से हैं, ठीक है, आपको बताना है कि वो किस प्रकार के कर्तव्य हैं जिसकी चर्चा लेखक ने इस चैप्टर में की है, Nelson Mandela long walk to freedom chapter में। ये एक पार्ट हुआ। Again, what does he feel of them. Nelson Mandela उन दोनों कर्तव्यों के विषय में कैसा महसूस करते हैं, उन दोनों कर्तव्यों के प्रति नेल्सन मंडेला जी की विचारधारा क्या है, ठीक है, उनकी क्या वो उन्होंने महसूस किया अपने जीवन काल में, उन्होंने इन दोनों कर्तव्यों के विषय में या, अ, South Africa के परिप्रेक्ष्य में यदि देखा जाए तो वे obligations के बारे में क्या बतलाते हैं, that we have to describe in this answer. First of all we have to give the answer of the two obligations, ठीक है, टू obligations, कितने obligations? टू, दो कर्तव्यों का वर्णन किया है, तो वो दोनों कर्तव्यों को बताएंगे, फिर बताएंगे कि उन दोनों कर्तव्यों के विषय में नेल्सन मंडेला जी कैसा फील करते हैं, क्या महसूस करते हैं, उनकी विचारधारा क्या है। Come to the first section. The author says that every man, लेखक कहते हैं कि एवरी मैन यानी प्रत्येक आदमी का, प्रत्येक आदमी का has twin obligations, दो तरह के कर्तव्य होते हैं। Twin, here twin refers to दो, ट्विन मीन्स दो, दो तरह के obligations यानी दो तरह के कर्तव्य होते हैं according to our author Nelson Mandela. कैसा? One obligation is to his family, पहला जो कर्तव्य है, ठीक है, हम लोग इसे फर्स्ट नंबर दे सकते हैं। पहला जो कर्तव्य है, ऑब्लिगेशन है, वो उसके परिवार के प्रति, टू his parents उसके माता पिता के प्रति, टू his wife उसकी पत्नी के प्रति, एंड चिल्ड्रन और बच्चे के प्रति। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो पहला जो ऑब्लिगेशन है, पहला जो कर्तव्य है वो परिवार के लिए है, ठीक है, उसमें मम्मी पापा, वाइफ, बच्चे, माता पिता, जो माने जो भी एक फैमिली में जो भी है, ग्रैंडफादर ग्रैंडमदर जो भी है, या मे बी वो <clears throat> छोटी फैमिली हो या बड़ी फैमिली हो, मतलब परिवार से रिलेटेड। तो एक कर्तव्य नेल्सन मंडेला जी ने ये बताया कि प्रत्येक आदमी का ये एक महत्वपूर्ण कर्तव्य है कि उसे उसके परिवार, उसके माता-पिता, उसकी पत्नी, उसके बच्चों की देखभाल करना, उनका भरण पोषण करना, जीवन काल में जो भी मुसीबतें आए उनका सामना करना, ये एक कर्तव्य बनता है किसी भी व्यक्ति का। ठीक है। अगेन द सेकंड, दूसरा obligation, second obligation is to his own people, his community and his country. दूसरा जो कर्तव्य उन्होंने बतलाया है वो उसके लोगों को, लोगों के प्रति, उसके समुदाय या समाज के प्रति और फिर फाइनली उसके देश के प्रति। इस तरह से प्रत्येक आदमी के दो कर्तव्य होते हैं। एक सिंपली यदि बोला जाए शॉर्ट में तो एक कर्तव्य हो गया उसका परिवार के लिए और दूसरा कर्तव्य हो गया उसके देश के लिए, उसके समाज के, उसके लोगों के लिए, मतलब दूसरे लोगों के लिए। ठीक है, तो ये दो कर्तव्य का इन्होंने वर्णन किया है। तो ये हो गया इसका answer. What two obligations is the author talking about, कौन से दो कर्तव्यों की लेखक ने चर्चा की है इस चैप्टर में। ठीक है, फर्स्ट ऑब्लिगेशन हो गया to his family, to his parents, to his wife and children, and the next one, second one is to his people, to his community and to his country. ये दो obligations हो गए। Now come to the second part, what does he feel of them. ये इन दोनों obligations के प्रति कैसा महसूस करते हैं, उनकी विचारधारा क्या है, उनकी प्रतिक्रिया क्या है, किन दोनों के प्रति। एक तो ये जो ऑब्लिगेशन है टू his family और दूसरा जो ऑब्लिगेशन है टू his people, community और country. क्या वो बताते हैं, in a civil and humane society, किसी भी, ठीक है, एक जो है सभ्य और मानवता से भरपूर समाज में, ठीक है, सिविल एंड ह्यूमन, सभ्य और मानवता से भरे समाज में, a man should fulfil these obligations, किसी भी व्यक्ति को ये दोनों कर्तव्य करने चाहिए। ठीक है, जो भी व्यक्ति है, यदि वो व्यक्ति एक सभ्य और मानवता से भरे समाज में निवास कर रहा है तो उसके ये दोनों कर्तव्य बनते हैं, उसे करना ही करना है। But it was impossible to do so, लेकिन फिर वो आगे बोलते हैं कि ऐसा करना इम्पॉसिबल है, ठीक है, असंभव है, ऐसा करना इम्पॉसिबल, असंभव है। कहाँ? In South Africa. हमने बताया चैप्टर जो हमने पढ़ा था लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन, यदि आपसे मिस हो गया होगा तो आप उसे ज़रूर देख लीजिएगा कि कैसे बतलाया गया है कि South Africa में जो अपार्थाइड पॉलिसी चली आ रही थी, जिसके चलते वहाँ बहुत ज़्यादा रंग के आधार पर भेदभाव किया जाता था। ठीक है, एकदम जानवरों से भी बदतर सलूक उन लोगों के साथ किया जाता था।
तो इसीलिए ये ऐसा कर रहे हैं कि किसी भी सभ्य और मानवता से भरे समाज में ऐसा पॉसिबल है कि एक आदमी दोनों कर्तव्य का निर्वाह कर सकता है, एक जो उसके परिवार के प्रति, एक उसके देश के प्रति, लेकिन South Africa में ऐसा इम्पॉसिबल है। ठीक है। A man who tried to live like a human being, कोई भी मनुष्य जो है वो यदि कोशिश करता है रहने के लिए, ठीक है, कैसा रहने के लिए, ह्यूमन बीइंग की तरह, यदि वो मनुष्य जाति की तरह एक सभ्य समाज में जैसे मनुष्य रहते हैं वैसा यदि वो रहने की कोशिश करता है तो South Africa में क्या किया जाता है, उसे पनिश किया जाता है। ठीक है, South Africa में ऐसी मतलब बोलिए तो एक प्रथा ही चली आ रही थी जो रंगभेद नीति के आधार पर ल-, मतलब लगभग समझिए तो आप 300 सालों तक ये, अ, मतलब South Africa में भी जो गोरे अफ्रीकन थे इन लोगों का शासन चला आ रहा था और लगभग 300 सालों तक इन्होंने लगभग शासन किया। और ये बहुत ही माने क्रूर बोलिए या अत्याचार बोलिए, तानाशाह बोलिए, उस, उस तरह का शासन जो है वहाँ चला आ रहा था। तो इसीलिए जो भी इस प्रकार से अपने हक के लिए लड़ने की कोशिश करता, अपना अधिकार मांगने की कोशिश करता या किसी दूसरे लोगों की भलाई करने की कोशिश करता, तो उसके साथ कैसा बिहेव किया जाता था, इनह्यूमन, ठीक है, अमानवीय व्यवहार किया जाता था, जैसा मनुष्यों के साथ सभ्य समाज में नहीं किया जाता है। तो इसीलिए बोल रहा है कि South Africa में यदि कोई मनुष्य की भांति रहना चाहता है तो उसे पनिश किया जाता था। He was isolated from his family and home. Isolated means होता है अलग कर देना, ठीक है, जैसे वीरान जगह पे छोड़ देना, अ, जेल में डाल देना, परिवार से अलग कर देना, या फिर, अ, वो यदि नजर आया तो उसे पकड़ के जेल में डाल देना, कुछ इस प्रकार से किया जाता था, जिससे कि वो क्या होता था, अपने परिवार से और अपने घर से दूर हो जाता था, अलग थलग हो जाता था। अब बताइए वो ऐसी स्थिति में वो कैसे, जो हमने, अ, फर्स्ट ऑब्लिगेशन की बात की, ये, अ, to his family, parents, wife, children, ये कहाँ से कर पाएगा? ठीक है, फर्स्ट ऑब्लिगेशन क्या, यदि कुछ वैसा उसके ऊपर माने है, वो तो भाई छुप छुप के मतलब जीवन गुजर बसर कर रहा है, उसे विद्रोही का, अ, नाम घोषित कर दिया, करा दिया जाता है कि वो विद्रोही है, उसे देखते ही गोली मार दो, उसे पकड़ लो, उसे जेल में डाल दो, अ, उसे सजा दो, उम्र कैद दो, फांसी दो, कुछ इस प्रकार से। तो वो इससे क्या होता था, he was isolated from his family and home, वो अपने परिवार से अलग थलग हो जाता था। और इस चैप्टर में भी हमने देखा कि Nelson Mandela जी ने कितने लंबे समय तक संघर्ष किया और लगभग जो है Nelson Mandela जी भी 30 इयर्स तक जो है आपके जेल में ये माने समय बिताए थे। 30 साल समझ जाइए, मतलब बोलिए तो बोलिए माने पूरी जवानी उनकी जेल में ही चली गई, 30 साल तक ये माने प्रिजन में रहे।
The author did not put people above his family. लेखक जो है वो अपने परिवार से ऊपर लोगों को नहीं मानता है, यानी कहने का मतलब वो प्रायोरिटी किसको देता है, अपने फैमिली को ही प्रायोरिटी देता है, अपने परिवार को ही मतलब ज़्यादा सेवा करेंगे या उस टाइप से करेंगे, उनकी देखभाल करेंगे, ऐसा वो मानता है। वही बोल रहा है the author did not put people, लेखक जो है लोगों को, लेखक क्या मैक्सिमम लोगों का यदि एग्जाम्पल ले लिया जाए तो वो जो है अपने परिवार को ही प्राथमिकता देते हैं लोगों से ज़्यादा। He tried to serve them, और वो उनकी सेवा करने की कोशिश भी करता है। But he was prevented to fulfil his twin obligations, लेकिन जो है नेल्सन मंडेला जी को ये दोनों ऑब्लिगेशन यानी twin obligation का निर्वहन करने से रोका जाता है, मना किया जाता है। अब भाई उन्हें पकड़ के जेल में डाल दिया गया, बोलिएगा कि परिवार की सेवा करो, देश की सेवा करो, देश की रक्षा करो, तो कहाँ से होगा, ठीक है। तो इसीलिए ये twin obligation जो है फैमिली के प्रति और लोगों, समाज और देश के प्रति, ये दोनों ही तरह की जो कर्तव्य हैं, ऐसा करने से नेल्सन मंडेला जी को रोका गया, ठीक है। इनको क्या रोका गया, South Africa में ऐसा शासन ही चला आ रहा था कि वहाँ जो भी लोग इस प्रकार से करते थे तो उसे अलग थलग कर दिया जाता था, ठीक है। बहुत सारे लोगों के, बड़े-बड़े नेताओं के वहाँ पर नाम जो हैं आपको मिलेंगे लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन में, आप लोग उसे देख लीजिएगा अच्छे से। तो ये हुआ आपका आंसर कि दो कर्तव्य, एक परिवार के प्रति और दूसरा देश और समाज के प्रति, ये दोनों कर्तव्य। और दोनों कर्तव्य के विषय में कहते हैं कि एक सभ्य और मानवीय समाज में ऐसा करना पॉसिबल है कि एक मनुष्य जो है एक दूसरे की हेल्प करे, अच्छे से जीवन व्यतीत करे, लेकिन but south in South Africa it is impossible. South Africa में ये इम्पॉसिबल है, ऐसा नहीं हो सकता है, ठीक है। Okay so learners, I hope आपको ये लॉन्ग क्वेश्चन एंड आंसर्स जो कि इंपॉर्टेंट है आपको पसंद आया होगा। For the next video please stay connected with our channel EDUWIZ PAWAN and please like share subscribe our channel. Thank you.